खाड़ीपार में जो रहने वाले जवान हैं वो ये बोलते हैं कि बचपन से ही उन्होंने उनको पानी नहीं असर नहीं, तीस तीस चालीस साल हो गया कि खाड़ीपार पे पानी नहीं।
जो बचपन से हमारे खाड़ीपार में पानी की तकलीफ है।
जबकि खाड़ीपार से ही भिवंडी शहर की सारी बड़ी लीडरशिप, खासतौर पर मुसलमानों की जो लीडरशिप है, रशीद ताहिर मोमिन साहब हो, जावेद दलवी साहब हो, चाहे शोएब गुड्डू साहब, ये सारी लीडरशिप खाड़ीपार से उभरी है। समाजवादी पार्टी के आमदार हैं, आपके पास अच्छी गाड़ी है, आपके अध्यक्ष जो है समाजवादी के, उनके पास भी अच्छी गाड़ी है। दंदनाते गैबी नगर शांति नगर रोड पे घूम रहे हैं और लोगों को बोल रहे हैं कि गैबी नगर शांति नगर रोड पे केवल साइकिल चलने वाली है चुनाव में। साइकिल चल पा रही है क्या? गैबी नगर शांति नगर रोड पे जो हालात है उस पर साइकिल चलने लायक नहीं है, लेकिन नेताजी बड़ी गाड़ी में घूम रहे हैं और बोल रहे हैं कि साइकिल ही चलेगी इस रोड पे। तो ये जनता को समझना पड़ेगा, हम सिर्फ बता रहे हैं।
इंटरव्यू में मतलब आपने कहा था इंदिरा गांधी हॉस्पिटल में बवासीर के ताल्लुक से, तो जिस तरीके से सुर्खियों में आया, तो क्या इंदिरा गांधी हॉस्पिटल में आपको सिर्फ एक बवासीरी बीमारी दिखी है, इसके अलावा और भी समस्या उस पर आप फोकस नहीं किए?
मेरा ऐसा कहना था, मैंने तंजिया कहा था कि जिस हॉस्पिटल में बवासीर जैसी छोटी बीमारी का भी इलाज नहीं होता है तो उसको हम हॉस्पिटल कैसे कह सकते हैं।
आप देख रहे हैं Satya Aaj Tak, हमेशा सच।
आदाब उस्मानी साहब ने जो जिम्मेदारी दी है मुझको, मैं उसको पूरा निभाना चाहता हूँ। और खाड़ीपार में हर वार्ड में हर एक आदमी AIMIM का सदस्य बनाना चाहता हूँ। जो बचपन से हमारे खाड़ीपार में पानी की तकलीफ़ है, सब आदमियों को एक साथ जोड़ के वो पानी की तकलीफ़ को दूर करना चाहता हूँ। AIMIM एक दिग्गज पार्टी है, सच्ची पार्टी है और ये पार्टी हमारे सब पानी की तकलीफ़ को दूर कर सकती है। हम सब साथ मिल के इस पार्टी के साथ ये इस पानी की तकलीफ़ को दूर कर सकते हैं।
देखिए, कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने 2019 विधानसभा इलेक्शन में भिवंडी पश्चिम विधानसभा से अच्छे तादाद में वोट पाया था। लगभग हमने चौवालीस हज़ार वोट अचीव किए थे और उसमें खाड़ीपार तालुका का बहुत बड़ा रोल था। खाड़ीपार तालुका की जो जनता ने असद ओवैसी साहब पे विश्वास व्यक्त किया था, उस विश्वास को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए हमने कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन भिवंडी शहर जिला यूनिट ने खाड़ीपार तालुका में संगठन के विस्तार की कोशिश की थी। माजी में जो भी साथी हमारे काम कर रहे थे सबको सेवा मुक्त किया गया है और नई उम्मीद की किरण जगाने के लिए कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के भिवंडी शहर जिला युवा उपाध्यक्ष मोहतरम मोहम्मद साहब, जो खाड़ीपार तालुका से ताल्लुक़ रखते हैं, आज आपको खाड़ीपार तालुका तालुका का प्रभारी नियुक्त कर रहा हूँ। और मकसद यही है कि खाड़ीपार तालुका में वार्ड वाइज संगठन का विस्तार हो और ना सिर्फ संगठन का विस्तार हो बल्कि खाड़ीपार की जो समस्याएं उस पर बात हो। हम ये देखते हैं कि खाड़ीपार में जो रहने वाले जवान हैं वो ये बोलते हैं कि बचपन से ही उन्होंने उनको पानी नहीं असर नहीं, तीस तीस चालीस साल हो गया कि खाड़ीपार में पानी नहीं है। जबकि खाड़ीपार से ही भिवंडी शहर की सारी बड़ी लीडरशिप, खासतौर पे मुसलमानों की जो लीडरशिप है, रशीद ताहिर मोमिन साहब हो, जावेद दलवी साहब हो, चाहे शोएब गुड्डू साहब हो, ये सारी लीडरशिप खाड़ीपार से उभरी है। इनका नेतृत्व तो वहाँ से डेवलप हुआ है और खाड़ीपार में ये लोग सरकार में रहे हैं, ये अध्यक्ष बने, ये ये आमदार बने, लेकिन इन्होंने खाड़ीपार को पानी नहीं दिया। तो इसके ऊपर हमको मुल्क के दस्तूर का इस्तेमाल करके आने वाले वक्त में काम करना है और इस दस्तूर के ज़रिए जो हम हक हासिल करना चाहते हैं, उसके लिए हम खाड़ी पार में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नौजवानों को जोड़कर एक नई टीम खड़ी कर रहे हैं, ताकि आने वाले वक्त में जो जन आक्रोश आंदोलन हम करेंगे उसको मज़ीद ताकत मिले और खाड़ी पार को इंसाफ मिल सके।
इंटरव्यू में मतलब आपने कहा था इंदिरा गांधी हॉस्पिटल में बवासीर के ताल्लुक से, तो जिस तरीके से सुर्खियों में आया, तो क्या इंदिरा गांधी हॉस्पिटल में आपको सिर्फ एक बवासीरी बीमारी दिखी है, इसके अलावा और भी समस्या उस पर आप फोकस नहीं किए?
मेरा ऐसा कहना था, मैंने तंजिया कहा था कि जिस हॉस्पिटल में बवासीर जैसी छोटी बीमारी का भी इलाज नहीं होता है तो उसको हम हॉस्पिटल कैसे कर सकते हैं? भाई सब डिविजनल हॉस्पिटल है, उप जिला रुग्णालय, जहाँ पर बवासीर जैसी छोटी बीमारी का भी इलाज नहीं होता, तो बड़ी बीमारियों का आप कल्पना भी कैसे कर सकते हैं? मकसद यही है कि जो भी नेतागण हैं, चाहे वो भिवंडी पश्चिम विधानसभा के आमदार हो या पूर्व विधानसभा के आमदार हो, चाहे हमारे माननीय खासदार हो या जो भी शहर के लीडरशिप है, इन्होंने बार बार लुभाने वादे किए, करोड़ों निधि लाई, लेकिन वो निधि गई कहाँ? या तो करप्शन हुआ है, या तो करप्शन हुआ है करोड़ों रुपए का, कि जब करोड़ों रुपया सरकार के माध्यम से आईजीएम हॉस्पिटल में आया तो गया कहाँ, इलाज क्यों नहीं हो रहा है? आज आईजीएम हॉस्पिटल में केवल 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 पेशेंट को डायग्नोसिस करने के बाद ये बताया जाता है कि आपका इलाज यहाँ नहीं होगा, आप कृपया कलवा सिविल जाइए, आप कृपया जो है बॉम्बे में जो देगर सरकारी रुग्णालय है, चाहे वो कामा हो चाहे वो केएम हो, वहाँ जाइए। इसके अलावा और कुछ नहीं हो रहा है। तो मेरा ऐसा कहना है कि आपके चैनल के माध्यम से कि इस पर बात तो करना पड़ेगा। अगर हम बात भी नहीं करेंगे तो इन नेतागणों ने जिन्होंने करप्शन किया हुआ है, जिन्होंने झूठे वादे किया है, इनके कान पे जू भी रेंगने वाली नहीं है। अभी आप रुग्णालय की बात कर रहे तो ऐसा लग रहा है कि गैबी नगर शांति नगर रो, रोड ही एक रुग्णालय हो गया है। भाई अक्सर रिक्शे में डिलीवरी हो जा रही है। तो ये जो इंसिडेंट हो रहे हैं इसको रोकने के लिए बात तो करना पड़ेगा। समाजवादी पार्टी के आमदार हैं, आपके पास अच्छी गाड़ी है, आपके अध्यक्ष जो हैं समाजवादी के उनके पास भी अच्छी गाड़ी है, दंदनाते गैबी नगर शांति नगर रोड पे घूम रहे हैं और लोगों को बोल रहे हैं कि गैबी नगर शांति नगर रोड पे केवल साइकिल चलने वाली है चुनाव में। साइकिल चल पा रही है क्या? गैबी नगर शांति नगर रोड पे जो हालात है उस पर साइकिल चलने लायक नहीं है, लेकिन नेताजी बड़ी गाड़ी में घूम रहे हैं और बोल रहे हैं कि साइकिल ही चलेगी इस रोड पे, आओ समाजवादी से लड़ो। तो ये जनता को समझना पड़ेगा, हम सिर्फ बता रहे हैं।